एक ऐसा इंसान जो कि खुद की बिजली बनाता है एक ऐसा देश जहां लोग मिट्टी की रोटियां खाते हैं क्रिकेट में बॉल की स्पीड को कैसे मापा जाता है और क्या अपने हवा को अपनी आंखों से देखा हैं और क्या आपने कभी मोधी जी की चाई की दुकान दिखी हैं ऐसे ही फैक्ट्स को जानने के लिए बने रही है वीडियो के लास्त दोस्तों आप यकीन नहीं करोगे लेकिन इस अजीब इनसान मोहन ने अपने शरीव में दोड़ते वाले करण से पुरी दुनिया को हैरान कर लखा है इनके शरीव में 0.25 A तक करण दोड़ता है जो किसी इनसान को मौत की नीन सुलाने के लिए काफी है एक्सपर्स ने मोहन पर बहुत सारे टेस्ट किये हैं इसमें उन्हों ने ड्रिल मशीन, बल्ब और भी कई चीजों को अपने शरीव में दोड़ने वाले करण से चला दिया सबसे हैरानी में डाल देनी वाली बात तो ये है कि आकियों ये इनसान जिंदा कैसे है इतने करण से तो एक इनसान की मौद बहुत आसानी से हो सकती है एक ऐसा देश है जहांके लोग इतने गरीब हैं कि उनके पास अनाज खरीदने की भी पैसे नहीं है असल में ये एक करिबियन देश है यहां के लोग पहाड़ी मिट्टी में वनस्पिती तेल मिलाकर उसका लेब बनाते हैं वो उसे धूप में सुखा के खाते हैं नमर 28 क्या पीजा खाते वक्त आपके मन में ये सवाल आया है कि पहली बार पीजा किस ने ओर्डर किया था और कप किया था असल में सन 1889 में इटली की रानी मार्गरिटा सेवाई ने पहली बार पीजा घर पर ओर्डर किया था और शायर मार्गरिटा पीजा भी इनही के नम पर पड़ा होगा अगर मैं आपसे कहूं कि कोई नदी ऐसी भी है जो लगबाग 24 घंटे तक उल्टी बह रही थी तो क्या आप इस बात पर विश्वास करोगे लिकिन ये सच है वैसे उस नदी का नाम मिसिसिपी है और ये नदी नौर्ट अमेरिका में मौजूद है ये सब एक भूकम के वज़े से हुआ था जो कि आपको एक मिलियन डॉलर का प्राइस देगा अगर आप उन्हें ये प्रूफ कर दिये कि पैरनोर्मल एक्टिविटीज सच में होती हैं जैसे कि घोष्ट, स्पिडिट ये सच में होती हैं अगर आप ये प्रूफ कर दिये तो वन मिलियन डॉलर आपकी क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान सेना ने एक बंदर को पंजाब प्रांत में बॉर्डर पार करती हुए पकड़ लिया उसे वाइल इफ ओफिशल्स ने बहावलपुर में पकड़ा था और उस बंदर को बहावलपुर के चिडिया घर में बंग करके रख दिया है सुनने में आठपटा लगता है पर दोस्तों यह सच क्या आप जानते हैं कि इटलर को एक समय नोबल शांती पुरिस्काल के लिए नॉमिनेट किया गया था जी हाँ दोस्तों क्योंगि इटलर ने सारे मीडिया को सरकाल के कंट्रोल में ले लिया था जिसकी वज़े से जर्मनी के अंदर के अक्टिविटीस का बहारी देशन को पता ही नहीं चला था एक अनाहिता नाम की एक बच्ची है और इसकी मुस्कान को दुनिया की सबसे खुबसूरत मुस्कान घूशित किया गया है और इसकी उमर सिर्थ 4 साल की है आपने बहुत साथे लैंग्विज इसको सुनाई होगा जो कि सुनने में कुछ अलग लगते होंगे लेकिन आइरीस लैंग्विज के बारे में इंट्रस्टिंग बात तो यह है कि इस लैंग्विज में यस और नो के लिए वर्ड्स है ही नहीं अगर आपको यस और नो बोलना भी है तो आपको एक्शन का यूज करना होगा या फिर कोई आप्शन नहीं है यह कटना बहुत इंट्रस्टिंग है तर्की में साल दो साल पांच में एक भेड ने एक चोटी से चलांग लगा दी इसके बाद जो हुआ वह बहुत अजीब था क्योंकि जब पहले बेड ने चलांग मारी तो इसके पीछे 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 पंदरा सो भेड ने भी इसे यह फॉलो किया आपने आलमपिक प्लेज को तो देखाई होगा कि ये मेडल जितने के बाद ऐसे मेडल को हम बाइट करते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये मेडल को ऐसे बाइट क्यों करते हैं असल में ऐसा ये इसलिए करते हैं ताकि वो पता कर सके हैं कि वो असली गोल्ड है या नहीं 18. का कभी आपने दुनिया के सबसे पढ़े लिखे पक्षी के बावे में सुनने में अजीब है लेकिन ऐसा सच मुछ में है ये तोटे का नाम पक है और आप मालोगी नहीं कि इसे 1700 वर्ट बोलने को आते हैं और ये 1995 से ही Guinness Book of World Record में जगा मना है इसינ tutte में बोसे तो हल इनसान का खून लाल होता है इसकने का लावर हो जाता है और इस कन्डिशन का नाम heिवि Id 16 क्रिकेट तो लगबक हम सभी को पसंद है ये लेकिन कि आपने कभी सोचैंगे कि जब भी कोई बॉलर बॉल फेकता है तो हमें उसकी speed कैसे पता लग जाती है जबकि baller हवा में gain फिकता है और चारन तरफ मैदान ही मैदान होता है पहला तो क्या कविए आपने speed gun का नाम सुना है अगल नहीं सुना तो आपको बता दू कि ये speed gun का ही देन है चो अपने रफ्तार के मदद से ball को track करती है और हमें उसकी exact speed बताती है इसमें तो कोई शेक नहीं कि हम हवा को भी देख सकते हैं क्योंकि सबका जवाब ना ही होगा पर हमें नहीं बूलना चाहिए कि जहांपर हमारी source थम जाती है वहाँ से science का करिश्मा शुरू होता है जी हां, science के पास ऐसा तरीका मौझूद है जिससे हम हवा को देख सकते हैं और वो method है श्चिले रेन एफेक्ट दरसल इस method में flow के मदद से हम किसी भी चीज़ को देख सकते हैं दोस्तों आपने अक्सर बड़े-बड़े हटलों में बड़े-बड़े kitchen के बारे में तो सुनाई होगा जो बताते हैं कि उनके यहां रोजाना कितना खाना बनता है लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया के सबसे बड़ी kitchen का reward किसके पास है अगर नहीं तो जान लीजिए कि अमरिल सर के golden temple को दुनिया की सबसे बड़ी kitchen का किताब दिया गया है यहां रोजाना एक लाग से ज़्यादा लोगों का खाना बनता है जो कि लोगों को लंगा के तौर पर free मिलता है अब इस image को आप अपनी screen में देख रहे हो वो एक ancient pocket shopping list है पुराने समय में लोग इस तरह की pocket shopping list का यूज किया करते थे जबकि आज technology कितनी बदल गई जोस्तों हर्याना के एक गाव में एक ऐसा गदा है जिसकी कीमत इसी लग्जोई कार से कम नहीं है टीपो नाम का ये गदा मिडिल इंडिया में इतना मशूल है कि बात अगर इसकी कीमत की करे हैं तो ये पूरे 10 लाग का है अपनी uniqueness के चलते हैं इसी इंडिया और एशिया में गदों का सुल्तान भी कहा जाता है आपने बच्पन से लेकर अब तक नाजरी कितने ही बार रोमन काउंटिंग देखी होगी और उसका यूज भी किया होगा लेकिन क्या आप चानतें कि रोमन काउंटिंग में ऐसा फिगर भी है जिससे डिफाइन ही नहीं किया गया इंटरनेट पर सर्च करने पर पता चलता है कि रोमन काउंटिंग में जीरो अक्यला एक ऐसा नंबर है जिसको शूर करने के लिए कुछ भी नहीं वना है इसलिए आप जहा कर भी रोमन में जीरो को नहीं लिख सकते जिसको लिखा रहता है कि तंबाकू खाने से कैंसल होता है इसके बावजूद भी इसके अकेले भारत में 60% से जाला लोग सुबह उठने के आदे गंटे के अंदर ही तंबाकू को खाना शुरू कर देते है ब्राजिल में एक छोटा सा शहर है जिसका नाम नाम का मतलब होता है इस नाम के चलते ही शायद यहां की आबादी सिर्फ 15,000 लोगों की है इस वैक पर शायर ही आपने कभी क्रॉल किया आप शायर नहीं जानते हैं कि आपके थम का साइज आपके नोस के साइज के बिल्कुल एक्वल एनी सेम है वेट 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 आप एक पर ट्राइ करके दीखें और अगर सेम है तो कमेंड में सरूर बताइए आप जानते हैं कि दुनिया के ग्रेट वेट वेटर सर्फ विलियम शेक्सपेर की मौत उनके 52 जन दिन पर हुई थी उनका जन टेवीज एपर 1564 को हुआ था और टेट 23 एपर 1616 को एक एक एक्सपेटिमेंट में ये बात बिल्कुल क्लियर हुई है कि ट्वाइलेट सीट पर जितने बैक्टिरिया होते हैं कि उससे लगबग 200 गुना ज्यादा बैक्टिरिया एक आम इंसान के एक कम्प्यूटर की बोर्ड पर होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक्पल का सबसे पहला कम्प्यूटर कैसा था ये इमेज सान 1976 की है जब एपल ने अपना सबसे पहला कम्प्यूटर बनाया था और ये इमेज साल 2020 की है ये है एपल का सबसे लेटर्स और expensive computer है ना ये amazing difference नबर 3, Lily Flower के बाइ में तो आप सभी ने सुनाई होगा, लेकिन क्या आप जांते हैं कि सबसे बड़ा Lily Flower कौन सा है, जाइन्ट वूटर ली नमकर ये लिली सबसे बड़ा Lily Flower है, इसके पते तकरेवन 6-9 फीर तक होते हैं, इतना ही नहीं ये पत्ते 100 पॉंट से भी ज्यादा का वजन आसानी से उटा सकते हैं अगर आपको भी नहीं पता कि गूगल पर एक दिन में कितने सर्च होते हैं तो जान लीजिए कि गूगल पर रोजाना 6 अरब 58,60,13,574 सर्चे होते हैं जिन में 15% सर्च ऐसे होते हैं जिनको गूगल भी पहली बार देखता है दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारे PM नरेंदर मोदी जी किसी जमाने में चाय बेचते थी लेकिन क्या आपने कभी वो दुकान देखी हैं जहां मोदी जी चाय बेचते थी अगर नहीं तू ये दिखीजिए ये है स्टॉल नमबर T13 ये वही स्टॉल है जहां मोदी जी कभी चाय बेचते थी इसी ठेले से उन्होंने PM की कुसित तक का सफल किया है उनकी इस इंस्पाइरिंग स्टॉरी से पता चलता है कि अगर महनत सच्ची हो तो सब कुछ मुम्टिन है गुड़त सर्केजिए इस लोगे लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके उस बगड़ वाले बेल आइकन को भी आउन कर लेना